दोस्तों इंडियन आइडल सीजन बारा में से इस हफते आखिर किसका elimination हुआ है आखिर वो कौन सा contestant है जिसका इंडियन आइडल का सFFर हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो चुका है और फिनाले के इतने करीब आने के बाद कौन सा contestant अपने घर चला गया है और किसी को इस वक्त का इंतजार था कि आखिर इंडियन आइडल के टॉप 6 कंटेस्टन्स कौन कौन से होंगे और वो कौन सा कंटेस्टन होगा जिसका सफर पूरे 7 महीनों बाद खतम हो जाएगा शो के फैंस में भी काफी चिंता दिखाई दे रही थी कि कहीं उनका फेवरेट कंटेस्टन्स शो से बाहर न हो जाए क्यूंकि अब फिनाले बहुत करीब आ गया है और फिनाले के इतने करीब आकर खाली हाथ अपने घर जाना काफी मुश्किल हो जाता है तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि सबस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं True Bollywood चैनल पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहले जल्दी से हमारे चैनल True Bollywood को सबस्क्राइब करें और साथ में घंटे के निशान को ज़रूर दबा दे दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि इंडिन आइडल सेजन 12 में इस वक्त टॉप 7 कंटेस्टन बचे हुए हैं और हर एक कंटेस्टन अपने आप में काफी टैलेंटिर है बात करें अगर एलिमिनेशन की तो लास्ट एलिमिनेशन शो से सवाई भट का हुआ था जिसके बाद किसी भी कंटेस्टन का एलिमिनेशन नहीं हुआ इस हफते हर किसी को इंतजार था कि आखिर कौन सा कंटेशन एलिमिनेट होगा तो आपको बता दें कि पिछले हफते की तरह इस हफते भी शो से कोई भी एलिमिनेट नहीं हुआ है जी हम दोस्तों आप बिल्कुल सई सुन रहे हैं शो में अभी भी टॉप सैवन कंटेशन बचे हुए है और अब ये पका हो चुका है कि अगले हफते शो से एक कंटेशन का इलिमिनेशन होगा जिसकी जानकारी दी है शो के होस्ट अजित नाराइन ने खबर ये आ रही है कि शो का फिनाले एक अगस्त को होगा और अब दो हफते बचे हुए है और इन दोनों हफतों में एक एक कंटेशन को इलिमिनेट किया जाएगा जिसके बाद शो को अपने ग्रैंड फिनाले के लिए टॉप 5 कंटेशन मिल जाएगे दोस्तों आपको क्या लगता है कि अगले हफते कौन से कंटेशन का इलिमिनेशन होगा हमें कमेंट बक्स में ज़रूर लिखे हमने कॉमिनिटी टैब में भी एक पोस्ट डाला है जहां पर आप अपनी राएज ज़रूर दे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रस करते